तक्षा तृत्य में विश्य नेतिक शिक्षा में आज हम आपको शिष्टा चार के बारे में बताएंगे शिष्टा चार कहते किसे हैं? शिष्टा चार दो सब दूसे मिलकर बना हैं सिष्ट पिलस आचार अर्थात ऐसा हमारा आच्रन जो सब को अच्छा लगे यानि सद्व्यवहार को ही हम सिष्टाचार कहते हैं हम रात को सोते हैं सोने के बाद सुबह को उचते हैं तो सबसे पहले हमें क्या करना चाहिए सबसे पहले हमें प्राते इसमन करना चाहिए प्रातेस्मन ये है कराग्रे वस्ते लक्षमी करमदे सरसुती कर मूले तुगोविंदा प्रवाते कर दर्षनम ये इस प्रकार से इसके साथ इसलोग हैं उन इसलोगों को दोराना चाहिए उसके बाद फिर हमें अपने दादा दादी बड़े माता पिता भाई बेहन जो भी है करने चाहिए उसके बाद फिर हम देनिक कारियों में निब्रत हो जाएं देनिक कारियों से निब्रत होने के बाद फिर इस्तनान करें इस्तनान करके घर में ही भगवान के मंदिर में पूजा पाट करें पूजा पाट करने के बाद में जब हम विद्याले को आएं तो अपन कख्षा में प्रवेस करते हैं आचार जी नहीं होते हैं तो हमें कख्षा प्रमुक से कख्षा प्रमुक से अनुमती लेकर के प्रवेस करना चाहिए प्रवेस करने के बाद में आपस में एक दूसरे को भाई बेहन का प्रियोग करते हुए नमस्कार करना चाहिए क्योंकि इसके इसमें भी कहा गया है कि अभिवादन सीलस ब्रदोपशे विना चत्वारितस्तवर दंते आयू विद्या इसो बलम यह उस व्यक्ति की चारों चीज बढ़ती है जो अपने से बढ़ों का नमस्कार करते हैं अपने से बढ़ों का सम्मान करते हैं आयू विद्या यश और बल यह चारों चीज बढ़ती है दूसरे जब हम कख्षा में हमारे आचार जी आते हैं तो हम उठकर के अईवादन करते हैं आचार जी के कहने पर बैठते हैं हमें किसी से कोई वस्तु लेनी होती है तो विनम्रता के साथ निवेदन करते हैं कि भाया क्या मैं ये बस्तु ले सकता हूँ करपया आप मुझे ये बस्तु दे सकते हैं इस तरिके के सब्दु का परियोग करते हैं उनके कहने पर बस्तू को लेते हैं और जब लोटाते हैं तो उसके बाद उसको समय से लोटाना चाहिए और धन्यवाद सब्स्तं कहना चाहिए अपने से बढ़ों के नाम लेने से पहले उनके आगे स्री और बाद में जी जरूर लगाते हैं कोई यदि सो रहा हो तो उसे हम बड़े आराम से जगाते हैं यह नहीं कि उसे ज्ञड़ोड दिया और जल्दी उठ जाओ अपने से बड़ों को जब बोलते हैं तो तुम नहीं बोलते उनको आप लगा करके बोलते हैं उनको आप लगा करके बोलते हैं जी इस प्रकार कुछी यह हमारे विद्याले में होती है कुछ घर पर होती है जैसे बिद्याले में आप कक्षा में प्रुवेश करते हैं तो कहते हैं कि स्रीमान जी मैं अंदर आ सकता हूँ उनके कहने पर ही आप कक्षा में जाते हैं अपनी क्लास में बैठे हुए बच्चों को छिड़ खानी नहीं करते हैं सीधी ठीक से बैठते हैं कक्षा में आचार जी की बात ध्यान से सुनते हैं घर पर अपने बड़ों के पृति सम्मान से देखते हैं कहीं कोई की बड़ों के साथ में हमें चलना होता है तो हम उनके बराबर में या उनसे आगे नहीं चलना चाहिए उनके पीछे पीछे चलना चाहिए ये सिस्टाचार की कुछ थोड़ी सी बाते मैंने आपको बताई इस बाकी जो अभ्यास कर रहे है वो आपको समय पर मिल जाएगा